Hello everyone, welcome to my channel guys. कैसे हो आप सब? I hope आप सब अच्छे होंगे, खुश होंगे और अपनी लाइफ में आगे बढ़ रहे होंगे। तो आज जो हम रीडिंग करेंगे गाइस, आपके पर्सन की करंट फीलिंग को लेकर है। इस वक्त आपके पर्सन आपके बारे में क्या सोच रहे हैं, चलिए देख लेते हैं। ऑल साइंस के लिए रीडिंग है गाइस, मैरिड अनमैरिड कोई भी देख सकते हैं, मेल फीमेल कोई भी देख सकते हैं। timeless रीडिंग होने वाली है, जनरल और कलेक्टिव रीडिंग है, जितने रेजोनेट करे उतने रखिएगा। तो चलिए अपने पर्सन पर फोकस कीजिए।
तो यहाँ ऐसा दिखाई देता है गाइस कि जो आपके पर्सन है वो आपके साथ रिश्ते में वापस आना चाहते हैं, लेकिन यहाँ पर बात ये है कि ये डरते भी हैं। देखिए, पास्ट में आप दोनों के बीच कुछ तो भी ऐसा हुआ है जिसकी वजह से आपके रिश्ते में प्रॉब्लम आई या जिसके बाद ही आप दोनों अलग हुए हैं। तो उस चीज़ से आपके पर्सन डर रहे हैं, वो नहीं चाहते कि दोबारा से वही सब कुछ उनको देखना पड़े। यहाँ पर आपके पर्सन को ये लगता है गाइस कि अगर वो इस रिश्ते पर काम करते हैं, सब कुछ सही करते हैं, तो कहीं ऐसा ना हो कि आप उनको चीट करो। इस बार वो आपसे ऐसा है कि धोखा मिलेगा, ऐसा उनको लगता है। अभी पता नहीं ऐसा क्यों है कि आपके पर्सन को ये लग रहा है कि इस बार शायद आप उनको धोखा दोगे। पास में उन्होंने आपको चीट किया है तो इस बार आप उनको करोगे, ऐसा अभी आपके पर्सन को लग रहा है। उनको लगता है कि आप बहुत बड़ी परेशानी उनके लिए खड़ी कर सकते हो और उनको ये भी लगता है कि ये रिश्ता कहीं उनके लिए बर्डन ना बन जाए। और उनको ये भी लगता है गाइस कि अगर वो आपको मनाने का प्रयास करते हैं तो हो सकता है आप उनको एटीट्यूड दिखाओगे, उनको उनके साथ ऐसा व्यवहार करोगे कि वो हर्ट हों, क्योंकि पास में उन्होंने जो कुछ आपके साथ किया, देखिए अब वो सब डर उनको भी लगता है कि आप कहीं उन्हीं के साथ वैसा ही व्यवहार ना करो बदला लेने के लिए, ऐसा उनको लगता है। इस वजह से क्या कर रहे हैं, वो खुद को रोक रहे हैं, आपकी तरफ नहीं बढ़ रहे हैं। और इनको ये भी डर है गाइस कि आपके साथ रिश्ते में आएंगे तो कहीं समाज में इनका नाम खराब ना हो जाए। परिवार में तो ऐसा है कि संबंध खराब होगा ही, हो सकता है यहाँ कास्ट इशू वगैरह है या कोई और समस्या है जिसकी वजह से ये डर रहे हैं। तो इनको परिवार और समाज का भी बहुत ज़्यादा ये सोच रहे हैं और इनको डर लगता है कि इनका नाम कहीं पर भी खराब नहीं होना चाहिए और ये अगर आपके साथ रिश्ते में आएंगे तो ऐसा होगा, ऐसा इनको लग रहा है। और इनको ये भी लगता है गाइस कि अगर ये आपके साथ फिर से जुड़ते हैं तो आप इनसे समय मांगते हो और इनके पास हो सकता है समय की कमी है, ये बहुत ज़्यादा बिजी रहते हैं या और भी काम हो सकता है इनके पास, जो भी है आपको पता होगा। तो इनको यही लगता है कि अगर ये फिर से आपके साथ रिश्ता जोड़ते हैं तो फिर यहाँ पर आप समय मांगेंगे और ये आपको दे नहीं सकते हैं, इनके पास समय होता नहीं है आपको देने के लिए। फिर आप ऐसा है कि इनसे मिलना चाहेंगे, बात करना चाहते हैं, तो ये फिर वही है कि अगर ये ऐसा नहीं करते तो लड़ाई झगड़े होते हैं, आप नाराज़ होते हैं, आप हर्ट होते हैं कि ये आपसे बात नहीं करते, आपको वक्त मांगते हो, आप तो वक्त नहीं देते। तो इन सब को सोचकर भी क्या है, ये इंसान खुद को रोक रहे हैं। और देखिए ये आपको बहुत ज़्यादा मिस कर रहे हैं। इनकी इच्छा है आपके साथ बातचीत शुरू करने की, आपके साथ दोबारा से जुड़ने की, लेकिन बात वही है कि बहुत सारे सवाल हैं इनके मन में जो चल रहे हैं और बहुत कुछ ये सोचते हैं, सोच विचार बहुत ज़्यादा करते हैं।
और इनको यही लगता है कि आपकी तरफ बढ़ना ही बेकार है, बहुत सारी परेशानियां हैं यहाँ पर। और देखिए अगर ये कहते हैं कि इनके पास समय नहीं है तो अभी तो ये बात बिल्कुल ठीक है, क्योंकि देखिए अभी इनके साथ बहुत सारी समस्या है। ये इंसान फ्री हैं ऐसा तो नहीं है, यहाँ पर परिवार में भी समस्या दिखाई दे रही है, वहाँ भी कलह कलेश है, यहाँ पर हो सकता है प्रॉपर्टी वगैरह का भी झंझट इनके यहाँ पे चल रहा है, ये इंसान उसमें उलझा है, जिम्मेदारियों में फंसा हुआ अलग है, पैसे कमाने की चिंता इसको अलग है, काम धाम भी इनका सही नहीं है। तो देखिए यहाँ पर इस इंसान के पास सही में वक्त नहीं है। अगर ये बोलेंगे तो क्या होता है कि फिर आप मानते नहीं उस बात को, आपको लगता है कि यार आपको जानबूझ के इग्नोर कर रहे हैं, टाइम नहीं दे रहे हैं, या इनका ध्यान कहीं और है क्या, कोई इनकी लाइफ में और आ गया क्या, तो बहुत सारे सवाल आपके मन में चलते हैं। तो हो सकता है पास्ट में भी इस वजह से आपके लड़ाई झगड़े हुए हैं और उसी चीज़ को बार बार सोच रहे हैं आपके पर्सन कि अगर वो फिर वही करेंगे, आपकी तरफ बढ़ रहे हैं तो समय देना होता है और समय इनके पास होता नहीं है, ये इतने ज़्यादा व्यस्त हैं, तो परेशानियाँ तो खैर इनकी लाइफ में बहुत ज़्यादा है। इस वजह से क्या है, समय का अभाव तो है ही, तो ये सब सोच कर क्या कर रहे हैं, फिर खुद को रोक ले रहे हैं, लेकिन ये आपके बिना रह भी नहीं पा रहे हैं, इनकी समस्या भी यही है। अभी आपके लिए एक्शन लेने को तैयार तो हो रहे हैं, भले ही तुरंत नहीं लेकिन समय लगेगा, पर ये सोच विचार तो शुरू कर दिए हैं कि इनको आपकी तरफ बढ़ जाना चाहिए, बहुत ज़्यादा इस बारे में सोच रहे हैं। लेकिन ये भी चाहते हैं गाइस कि इनके लाइफ में अब कोई भी ऐसा व्यक्ति ना हो जो इनको बेकार में ही परेशान करे या इनकी एनर्जी जिसकी वजह से वेस्ट हो, ऐसा कोई इंसान ही अपनी लाइफ में नहीं चाहते। किसी तरह से कोई लड़ाई झगड़ा करने वाला या पंचायत करने वाला या परेशान करने वाला इंसान इनको नहीं चाहिए। तो इस वजह से क्या है कि अभी बहुत ज़्यादा सोच विचार कर रहे हैं कहीं आप इनके साथ ऐसा व्यवहार ना करें, ये भी इनको लगता है क्योंकि पास्ट में इन्होंने जो किया है उसकी वजह से ये डरते हैं, वो वैसा ही व्यवहार आप उनके साथ करेंगे, बस इसी बात का डर इनको ज़्यादा है कि आप कहीं बदला लेने के मूड में ना आ जाएं। तो ये सब सोच कर अभी ये रुके हुए तो हैं, लेकिन देखिए ज़्यादा दिनों तक ये वेट भी नहीं करेंगे। ये तो एक्शन लेने को अब ऐसा है कि तैयारी कर ही रहे हैं, नहीं तो इतना ज़्यादा सोच विचार कोई इंसान नहीं करता है। जब मन बना लेता है इंसान की इस काम को करना है तभी वो सोच विचार शुरू करता है। अब इन्होंने भी मन बना लिया है कि इनको आपका साथ चाहिए तो आपकी तरफ बढ़ना है, तो उसके लिए ये सोच विचार कर रहे हैं। मतलब ज़्यादा दिनों तक अभी ये इंतज़ार करेंगे भी नहीं, अब ये जल्दी ही एक्शन लेंगे। और ये चाह रहे हैं गाइस कि आपके साथ ये रिश्ते में आए तो आप इनके साथ ऐसा कि किसी तरह से लड़ाई झगड़ा बहस पास में हुआ भी होगा शायद, तो इस वजह से भी लग रहा है इनको कि कुछ भी ऐसा आप मत करो, आप शांति से रहो, इनको प्यार दो, ये आपको प्यार देंगे, ये आपकी केयर करेंगे, आप इनकी करना। ऐसा है कि ये चाहते हैं आपके साथ बस ये इसीलिए तो, और आपके साथ जो रिश्ता जोड़ने के बारे में सोच रहे हैं उसकी सबसे बड़ी वजह यही है कि आपके साथ इनको प्यार मिलता है, आपके साथ रहते हैं तो सुकून मिलता है, शांति मिलती है। ऐसा कोई अभी क्या है माहौल इनके आसपास तो है नहीं, अभी जो भी लोग हैं सब वही है कि कह दीजिए चिक चिक करने वाले, परेशान करने वाले लोग हैं, और आपका नेचर अलग है। लेकिन ये वही चाहते हैं कि जब ये आपकी तरफ बढ़े तो आप भी ज़रा शांति से रहें, किसी तरह से इनसे बहस ना करें, झगड़े ना करें, ताकि इस रिश्ते में ऐसा है कि फिर से कोई परेशानी ना आए, क्योंकि इनको सुकून और शांति की ही तलाश है।
देखिए, आपके पर्सन एक बात तो अच्छी तरह से समझ गए हैं गाइस, आपसे अलग रहकर, कि आपका उनकी लाइफ में होना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। वो इस बात को अच्छी तरह से समझ चुके हैं। भले ही उनके मन में अभी बहुत कुछ चल रहा है, बहुत कुछ वो सोच रहे हैं, लेकिन इस बात को उन्होंने गांठ बांध ली है कि जब तक आप उनकी लाइफ में नहीं रहेंगे तब तक उनकी परेशानियां ख़त्म होने वाली नहीं हैं। इसलिए उन्होंने तो ये समझ लिया है कि आपका साथ होना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है और किसी तरह इस रिश्ते को सही करना होगा। बस वो इतना ही चाहते हैं कि जब वो आपकी तरफ बढ़े तो आप भी थोड़ा सा समझदारी से काम लें और उनको ऐसा है कि किसी प्रकार से उनसे बहस ना करें, झगड़े ना करें, माहौल ख़राब नहीं होना चाहिए। आपके साथ उनका रिश्ता वो ख़राब करना चाहते ही नहीं है। अलग रहकर तो वो खुद ही कह दीजिए तो अब परेशान है। तो वही बात है, बस इतना ही चाह रहे हैं कि सुकून और शांति मिले और वो उनको मालूम है आपके साथ मिलता है। पर कभी कभार अगर हो जाता है किसी भी वजह से कोई बहस हो गई, आप उन पर कभी शक करने लगते हैं, अगर वो आपको समय नहीं दे रहे तो आपके भी दिमाग में बहुत कुछ चलता है। तो ये सब आप मत करो, बस इतना वो चाहते हैं। और आपके अलावा वो किसी की तरफ ध्यान देने वाले भी नहीं हैं। वो आपसे इतना ज़्यादा प्यार करते हैं, भले ही वो ऐसा दिखाते नहीं है, तो इसलिए आपको समझ नहीं आता कि इंसान आपसे प्यार करता है। वो ऐसे हैं ही नहीं, वो एक्सप्रेसिव है ही नहीं, ना वो दिखाएंगे ना वो आपको बताएंगे। आपको समझने की ज़रूरत है, जो प्यार वो आपको देते हैं, आपकी केयर करते हैं, जिस तरह से आपकी बात मानते हैं, उससे आपको समझ में आना चाहिए कि ये इंसान मेरे से प्यार करता है, इसीलिए तो ये मेरी बातों को मान रहा है, मेरे हिसाब से चलने को तैयार हो जाता है, बहुत कुछ मेरे लिए करना चाहता है। तो यहाँ पर इससे आपको समझना होगा। आप कहोगे कि आप बोल के बताओ तो वो बताने वाले नहीं हैं आपको, लेकिन इस इंसान के दिल में आपके लिए बहुत ज़्यादा प्यार है और ये अब आपसे अलग रहना ही नहीं चाहते। कुछ भी करके, कैसे भी करके इस रिश्ते को वो ठीक करना चाहते हैं। और हो सकता है गाइस कि आप दोनों के बीच कुछ लोग हैं जिनकी वजह से आपके पर्सन को डरना पड़ता है। हो सकता है ये परिवार वाले हैं, थर्ड पार्टी यहाँ दिखाई दे रही है, तो उनकी वजह से हो सकता है आपसे छुप कर रिश्ता रखते हैं, आपको लोगों के सामने नहीं ला पा रहे हैं, आपके रिश्ते को किसी के सामने नहीं ला सकते, किसी को बता नहीं सकते इस बारे में, डरना पड़ता है इनको। कुछ लोग हैं यहाँ दिखाई दे रहे हैं, तो इनको लगता है कि इन सब झंझट से पहले बाहर निकल जाएँ, क्योंकि ये अब ऐसा रिश्ता नहीं चाहते। ये चाहते हैं आपके साथ ये रिश्ते में रहें तो ये भी सबको बता सकें, ऐसा है कि किसी प्रकार से डरना ना पड़े, आपको सबके सामने ला सकें, तो ऐसा चाह रहे हैं ये भी। इसको इनको खुद पसंद नहीं है ऐसे रिश्ते में रहना। और ये भी जानते हैं कि भाई आप भी इंसान हैं, आपको भी चाहिए कि किसी के भी साथ आप रिश्ते में रहें तो वो ऐसा है कि आपको भी यही है कि खुलकर आप सबके सामने आना चाहते हैं। ऐसा नहीं कि कहीं मिल रहे हैं तो छुप कर, बातें हो रही हैं तो छुप कर। आप भी नहीं चाहते ऐसा रिश्ता, और ऐसा रिश्ता अब आपके पर्सन भी नहीं चाहते। पहले तो वो ऐसा ही रहना चाह रहे थे आपके साथ, पहले उनके दिमाग में यही था कि ऐसा रिश्ता भी ठीक है, लेकिन अब ऐसा हो गया कि अब वो ये नहीं चाह रहे हैं। तो वो चाह रहे हैं जिस भी पंचायत, जिस भी झंझट में भी वो फंसे हुए हैं, जो भी लोग इनके आसपास हैं जिनकी वजह से इनको डरना पड़ता है और ये आपको किसी के सामने नहीं ला पा रहे हैं, तो इन सब झंझट से ये निकल जाएँ।
जो भी परेशानियां अभी इनके साथ तो परेशानियों की कमी है नहीं, तो ये चाह रहे हैं इन सबको सुलझा कर वैसी जगह से ये निकल जाएं, तो आपके साथ फ्री होकर क्या है, ये आगे के बारे में भी सोच रहे हैं। देखिए फ्यूचर भी अभी ये सोच रहे हैं, तो फ्री होकर आपके साथ ये रह पाएंगे, किसी से डरना नहीं पड़ेगा, किसी का सुनना नहीं पड़ेगा। सबसे बड़ी बात यहाँ पर यही है। तो ये इन सब झंझट से पहले निकलना चाहते हैं, उसके बाद ही आपको अप्रोच करेंगे, ऐसा दिखाई देता है।
आपके पर्सन आपके साथ रिश्ते में तो आना चाहते हैं गाइस, और सब कुछ ऐसा है कि सही करने के बाद आना चाहते हैं, लेकिन देखिए यहाँ पर एक तरफ आपके पर्सन बहुत ज़्यादा डर भी रहे हैं। इनको ये भी लगता है कि कहीं इस इंसान के चक्कर में और किसी मुसीबत में ये ना फंस जाएं। आपके साथ रिश्ते में आने के चक्कर में वही है कि और कोई प्रॉब्लम में ये ना फंस जाएं, ये भी इनके दिमाग में बहुत ज़्यादा चलता है। लेकिन बात वही है, अभी भी जो भी ये सोच रहे हैं आने वाले टाइम में तो आपके लिए एक्शन लेते हुए भी नज़र आ रहे हैं। ज़्यादा दिन तक सोच विचार चलने वाला नहीं है, क्योंकि इनके साथ आपके जैसा कोई इंसान है भी नहीं, तो इसीलिए इनको आपकी तरफ बढ़ना है, ये तो इनका मन हो चुका है। लेकिन एक तरफ डरते भी हैं कि और कोई मुसीबत में ये ना पड़ जाएं। तो अभी तो यही सब दिखाई दे रहा है गाइस, आपके पर्सन की अभी यही एनर्जी है। तो आप पॉजिटिव रहिए, अपने पैशन को फॉलो कीजिए, अपनी ज़िंदगी में आगे बढ़ते रहिए। किसी का वेट नहीं करना, किसी को चेज़ नहीं करना, किसी के लिए रोने और परेशान होने की ज़रूरत नहीं है। अपनी ज़िंदगी में आगे बढ़ना है, इस बात को ध्यान में रखिए। खुद भी खुश रहिए, औरों को भी खुश रखिए। तो यही रीडिंग है आज की। वीडियो पसंद आए तो लाइक शेयर ज़रूर कीजिएगा और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। Okay, bye bye, take care, love you.